चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माम दोस्तों, आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले सभी को यह बता दूं कि हम शिव जी के महीने मतलब श्रावण महीने में प्रवेश कर रहे हैं, वो भी सोमवार के दिन से। तो सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। सभी के जीवन में बम भोले खुशियां भर दें। कमेंट में जय शिव शंकर जरूर लिखें या भोले बाबा की जय। तो चलो अब शुरुआत करते हैं आज की राशियों से। आज का पंचांग 22 जुलाई 2024 दिन सोमवार, श्रावण कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि दोपहर एक बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत द्वितीया तिथि प्रारंभ हो जाएगी। श्रवण नक्षत्र रात दस बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। इसके उपरांत धनिष्ठा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आज का राहुकाल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह सात बजकर छत्तीस मिनट से नौ बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर छह मिनट से बारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा मकर राशि पर संचार करेगा पूरा दिन रात और सूर्य कर्क राशि पर रहेंगे। वृश्चिक राशि 22 जुलाई 2024 दिन सोमवार, आपका दिन मकर राशि में चंद्रमा के कारण चुनौतियों और अप्रत्याशित लाभ दोनों का मिश्रण होगा। विपरीत राजयोग सक्रिय होकर कठिनाइयों के माध्यम से लाभ की संभावना को बढ़ाता है, लेकिन आपको अनावश्यक खर्चों से सावधान रहना होगा। इस समय आपके आध्यात्मिक और धार्मिक रुझान भी बढ़ रहे हैं, जो आपके आंतरिक आत्म की खोज के लिए एक उत्तम अवसर प्रदान करता है। हालांकि नींद संबंधित विकार या अनिद्रा के कारण मानसिक चिंता और मूड में बदलाव हो सकता है। इससे निपटने के लिए ध्यान और सचेतना को अपनाना लाभकारी रहेगा। दिन की समग्र ऊर्जा आपको लचीलापन और आत्मखोज के लिए प्रेरित करेगी। उतार चढ़ाव से निपटने में अपनी क्षमता पर भरोसा रखें और याद रखें कि हर चुनौती आपके विकास की एक सीढ़ी है। दिन की शुरुआत में सब कुछ अच्छा रहेगा, लेकिन बाद में आप व्यस्त हो सकते हैं। घर में किसी की तबीयत खराब हो सकती है, जिससे आपको अपने व्यस्त कार्यक्रम के बावजूद उनकी देखभाल के लिए समय निकालना होगा। यह दिन आपके धैर्य और बुद्धिमत्ता की परीक्षा लेगा, लेकिन आप इन चुनौतियों को अनुग्रह के साथ संभालने में सक्षम रहेंगे। आपका दिन बहुत सकारात्मक और खुशी से भरा रहने वाला है। सहकर्मियों या दोस्तों के साथ समय बिताने की योजनाएं बन सकती हैं, जो आपको खुशी देगी। दिन की शुरुआत योग और ध्यान से करना आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा, जिससे आप पूरे दिन ऊर्जा से भरे रहेंगे।
लंबी अवधि को ध्यान में रखते हुए निवेश करने के लिए यह एक अच्छा समय हो सकता है। किसी दूर के रिश्तेदार से मिली अच्छी खबर आपके पूरे परिवार के लिए खुशी के पल लेकर आएगी। आपके प्रिय का फोन आने से दिन और रोमांचक बन जाएगा। आज आप इस बात की परवाह नहीं करेंगे कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। आप खाली समय में किसी से मिलना जुलना भी पसंद नहीं करेंगे और एकांत में समय बिताने का आनंद लेंगे। आपका जीवन साथी सारे मनमुटाव भुलाकर आपके पास प्यार के साथ वापस आएगा, जिससे आपका रिश्ता और भी मजबूत होगा। यह दिन आत्मनिरीक्षण और आत्मिक शांति के लिए बहुत अच्छा है, जिससे आपको अपनी आंतरिक शक्ति का एहसास होगा। अपने पार्टनर की जरूरतें और अपेक्षाओं को समझकर अपनी जिम्मेदारियां निभाने का प्रयास करें। यह संबंध को मजबूत बनाएगा और आपसी समझ को बढ़ाएगा। इस समय मांसपेशियों में खिंचाव या अन्य स्वास्थ्य समस्याओं से सावधान रहें और स्वास्थ्य का ध्यान रखें। कल्पनाओं से बाहर निकलकर यथार्थ में ध्यान देना आवश्यक होगा। किसी के आश्वासनों पर पूरी तरह भरोसा न करें, बल्कि स्वयं पर विश्वास बनाए रखें। आपकी आय व्यवस्थित रहेगी, लेकिन दोपहर तक आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। शेष समय में काम की अधिकता रहेगी, जिससे व्यस्तता बनी रहेगी। यात्राएं सफल होंगी, लेकिन व्यापार में अनजान लोगों पर भरोसा न करें। नौकरी में तरक्की के मौके भी मिलेंगे, लेकिन सावधानी बरतें। युवा वर्ग को मौज मस्ती में ज्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि इससे उनके करियर में बाधा आ सकती है। किसी नजदीकी संबंधी के साथ छोटी सी बात को लेकर अनबन हो सकती है, जिससे पारिवारिक सुख और शांति पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। लव लाइफ की बात करें तो अगर आप किसी रोचक और खुशमिजाज व्यक्ति को डेट करना चाहते हैं तो आपको अपने रूटीन में बदलाव लाना होगा, नहीं तो आपका संबंध फिर से उसी नीरस स्तर पर पहुंच सकता है। अपनी लव लाइफ में बदलाव लाने के लिए खुद को आनंद में बदलना होगा। रूटीन से बाहर निकलकर कुछ नया और रोमांचक करने का प्रयास करें, जिससे आपके रिश्ते में ताजगी आएगी और आप दोनों के बीच की बोरियत दूर होगी। इस प्रकार इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए आपका दिन सफल और संतुलित रह सकता है। हर चुनौती का सामना धैर्य और समझदारी से करें और अपने संबंधों को मजबूत बनाए रखें। आपकी ड्रेसिंग में बदलाव से आपकी पर्सनैलिटी में खुशनुमा बदलाव आ सकता है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो यह सुनिश्चित करने के लिए समय निकालें कि आप और आपका साथी एक दूसरे को वास्तव में समझते हैं। आवेगपूर्ण निर्णय लेने से बचें, बल्कि किसी भी मुद्दे को हल करने के लिए गहरी और सार्थक बातचीत करें। एकल लोगों के लिए यह एक अच्छा दिन है यह विचार करने के लिए कि आप वास्तव में एक साथी में क्या चाहते हैं।
शारीरिक अंतरंगता एक त्वरित समाधान की तरह लग सकती है, लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि आप अपनी भावनात्मक जरूरतों को समझें और उन्हें संबोधित करें। धैर्यवान और खुले दिल से रहें। यह दृष्टिकोण आपके संबंधों को मजबूत करेगा और गहरे संबंधों का मार्ग प्रशस्त करेगा। करियर की बात करें तो यह एक नया घर खरीदने या अपने वर्तमान स्थिति को और अधिक शानदार स्पर्श के साथ बढ़ाने के बारे में सोचने का आदर्श दिन है। व्यवसाय और व्यावसायिक प्रयास अत्यधिक लाभदायक रहेंगे। अपनी योजनाओं और लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करें और आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ें। आने वाले किसी भी अवसर का लाभ उठाना सुनिश्चित करें। आप घर के सुधार, विशेष रूप से परिष्कृत सज्जा और सजावटी वस्तुओं पर खर्च करने के इच्छुक हो सकते हैं। यह रियल एस्टेट में निवेश करने का भी सबसे अच्छा समय है। अपने वित्तीय प्रवृत्ति पर भरोसा रखें और निर्णायक कार्यवाही करें। आपके प्रयास पर्याप्त प्रतिफल लाएंगे, जिससे आपकी समृद्धि बढ़ेगी। सकारात्मक दृष्टिकोण रखें और अपनी ओर आने वाली समृद्धि का आनंद लें। आज आपको लक्ष्यों को पूरा करने के लिए कुछ मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। उन लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करें जहां पहले आपने काम नहीं किया है। अन्वेषण आपके लिए आज महत्वपूर्ण रहेगा और इससे आपको कुछ सार्थक मिल सकता है। यदि आप नौकरी का स्थानांतरण योजना बना रहे हैं तो आज का दिन काफी शुभ हो सकता है। आपको शीघ्र ही एक नई नौकरी या नए कार्यालय में भूमिका मिल सकती है। आज का दिन एथलीटों और खेल प्रतियोगिताओं में भाग लेने वालों के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। उन्हें अच्छे खासे सफलता मिलने की संभावना है। आप अपने शरीर में ऊर्जा का जबरदस्त प्रवाह अनुभव करेंगे और आपका दिमाग भी तरोताजा और सक्रिय बना रहेगा। धार्मिक दृष्टिकोण से आज गरीबों की मदद करने के लिए शिव जी के मंदिर जाकर उनकी पूजा अर्चना करें तथा उन पर जल चढ़ाना न भूलें। यह आपके लिए शुभ और कल्याणकारी रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। सकारात्मक दृष्टिकोण आपके दिन को शुभ बनाएगा और सफलता की ओर ले जाएगा। इस दिन को पूरी ऊर्जा और उत्साह के साथ बिताएं और अपनी क्षमताओं का पूरा उपयोग करें। आपका दिन शुभ हो।